नमस्कार, मैं हूँ राम प्रकाश राय। रविवार के इस खास बातचीत में आपका स्वागत। बात होगी इस बार कि जो Congress में अभी बीते दिनों राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हुआ और जो Bharat Jodo Yatra को जन समर्थन मिल रहा है, इससे विपक्ष और जो दूसरे दल हैं, विपक्ष मतलब जो तमाम जगहों पर जो सत्तारूढ़ दल हैं और जो Congress से के अलावा दूसरे राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल हैं, उनके ऊपर क्या दबाव आ रहा है। सवाल ये उठता है कि जब Congress में राष्ट्रीय अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ, बाकायदा उसके लिए गुप्त मतदान का सहारा लिया गया, गुप्त गुप्त मतदान का रास्ता अपनाया गया। इसके बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए वोटों की गिनती हुई, घोषणा हुआ, बाकायदा उन्हें चुनाव का जीत का पत्र मिला। इन सारी प्रक्रियाओं के बाद अब जो भारतीय जनता पार्टी सहित तमाम दूसरे क्षेत्रीय दल हैं, भाई भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय दल, इसके अलावा तमाम क्षेत्रीय जो दल हैं, उनके ऊपर किस तरीके का दबाव बढ़ रहा है, क्या इससे उन दलों की जो बात होती है कि आंतरिक लोकतंत्र, जो उनका अंदर खाने का लोकतंत्र है, पार्टी के भीतर का लोकतंत्र है, जिसको अक्सर बताया जाता है कि आंतरिक लोकतंत्र बहुत मजबूत है और बहुत अच्छा चल रहा है, उस पर कितना सवालिया निशान लगेगा। साथ ही साथ क्या ये चुनाव जो तमाम दूसरे दल हैं उनके लिए आईने का काम करेगा? क्या ये जो राष्ट्रीय अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ है Congress में, ये दूसरे दलों के लिए आईना बन पाएगा? अब जो Congress पार्टी की Rahul Gandhi के नेतृत्व में एक तरफ Bharat Jodo Yatra चल रही है, देश में उस यात्रा को व्यापक जन समर्थन मिल रहा है। बारह राज्यों से होकर के इस यात्रा को गुजरना है, पांचवें राज्य में यात्रा पहुंच चुकी है। तेलंगाना में इस समय वो यात्रा है और तेलंगाना में ये माना जा रहा था कि शुरुआती दो तीन स्टेट्स के बाद आने वाले समय में Rahul Gandhi के लिए दिक्कतें होंगी और वो जन समर्थन नहीं मिलेगा। खासतौर से जो माना जा रहा था कि तमिलनाडु, कर्नाटक कर्नाटक वगैरह में जाने पर समर्थन कम हो जाएगा, तमिलनाडु केरल में उन्हें समर्थन मिलेगा, पर ऐसा हुआ नहीं। कर्नाटक में भी Rahul Gandhi की यात्रा को खूब समर्थन मिला और अब तेलंगाना में भी उसे खूब व्यापक रूप से समर्थन मिल रहा है। इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी सहित तमाम दूसरे दलों पर दबाव पहले से ही था। अब Congress पार्टी ने अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव करा लिया। राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव कराए जाने के पीछे सबसे बड़ा जो दबाव था वो भारतीय जनता पार्टी का ही था। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के सारे बड़े नेताओं ने परिवारवाद के नाम पर Congress के ऊपर खूब हमले किए। हर भाषण में परिवारवाद का जिक्र होता, परिवारवाद का जब भी जिक्र आता तो गांधी परिवार से लेकर के और Congress पार्टी पर सीधा निशाना साधा जाता था। फिर चाहे वो खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi के भाषण हो, गृह मंत्री amit shah के भाषण हो, राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda के भाषण हो, या इसके अलावा तमाम जो बड़े नेता हैं, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हो या संघ से जुड़े हो, उनमें परिवारवाद का जिक्र आता था। इसके अलावा बार बार पार्टी के अध्यक्ष की बात होती थी, चूँकि सोनिया गांधी लंबे समय से अंतरिम अध्यक्ष थी तो बार बार पूर्णकालिक अध्यक्ष की मांग होती थी। अब Congress पार्टी ने इस समस्या का समाधान निकाला और गुप्त मतदान करा करके राष्ट्रीय अध्यक्ष का बाकायदा चुनाव करा डाला। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी, चूँकि भारतीय जनता पार्टी में चुनाव करा, अध्यक्ष पद का चुनाव कराने जैसा कोई सिस्टम है नहीं, वहाँ पर संघ और भाजपा के जो तमाम बड़े नेता हैं वो तय कर लेते हैं, बेसिकली संघ ही तय कर लेता है कि अध्यक्ष कौन बनेगा, किसको क्या जिम्मेदारी देनी है, ये सारा सिस्टम संघ के द्वारा तय किया जाता है। ऐसे में ये बड़ा सवाल उठता है कि क्या पार्टी में भी लोकतंत्र स्थापित किया जाएगा, क्योंकि अब राष्ट्रीय अध्यक्ष पद में अप्रत्यक्ष रूप से भाजपा का हाथ होना Congress के बार बार परिवारवाद का पर परिवारवाद के ऊपर चोट करके, चूँकि भाजपा के परिवारवाद पर बार बार आक्रामक होने की ही देन थी कि Congress के भीतर भी गुटबाजी हुई, Congress के भीतर विरोध हुआ और ये विरोध उन नेताओं के द्वारा हुआ जो लंबे समय से Congress पार्टी के साथ जुड़े थे, जिसके बाद एक जी तेईस नाम का गुट भी Congress में बन गया, जिसमें कई बड़े नेता शामिल रहे जिन्होंने चिट्ठियां तक लिखी इस चीज़ को लेकर के Congress पार्टी के ऊपर सवाल उठाने के लिए, कुछ ने Congress छोड़ भी दी बाद में। तो इस तरीके की चीज़ें ये भाजपा की बदौलत ही Congress में देखने को मिली थी। पर भाजपा के इन्हीं प्रहारों के चलते अब Congress पार्टी का एक के पास चुना हुआ राष्ट्रीय अध्यक्ष है। अब जब चुना हुआ राष्ट्रीय अध्यक्ष है तो Congress पार्टी के ऊपर जो ये हमले थे, ये हमले के मुद्दे निश्चित तौर पर ख़त्म होंगे। लेकिन क्या ये जो चुनाव है, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष पद का चुनाव है, वो भारतीय जनता पार्टी सहित दूसरे दलों के लिए कितनी बड़ी मुसीबत है, कितना नुकसानदायक है? राजनीतिक विश्लेषक जो हैं वो अब इस बात की चर्चा जोर शोर से कर रहे हैं कि क्या अब इसके बाद भारतीय जनता पार्टी सहित तमाम जो दूसरे राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल हैं वो भी अपने पार्टियों में चुनाव कराएंगे। इतिहास जो है वो यही है, जो चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे दूसरे जो तमाम प्रदेशों में क्षेत्रीय दल हो, उत्तर प्रदेश की बात करें तो चाहे समाजवादी पार्टी हो, बिहार की बात करें तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक जो दल हो, राजद, या दक्षिण में तमाम जो दल हैं, ये सारे जो हैं वो बाप बेटे दादा पोते टाइप में चलती हुई पार्टियां हैं। दादा से विरासत पिता को मिल गई, पिता से विरासत उसके पुत्र को मिल गई, फिर इसी तरीके से ये पार्टी चलती आ रही है। चुनाव के द्वारा अध्यक्ष का चयन किया जाना इनकी प्रक्रिया में है नहीं। ऐसे में अब जनता भी इस चीज़ को देखना और समझना शुरू कर चुकी है कि आखिर क्या जो राजनीतिक दल हैं वो केवल कारपोरेट घराने की तरीके से चलेंगे, औद्योगिक घराने के तरीके से राजनीतिक दल भी चलाए जाएंगे। बाप से सत्ता जो है वो बाप से मालिकाना हक हस्तांतरित हो गए पुत्र को।
तो पिता का मालिकाना अधिकार बेटे को मिल गया और बेटा पार्टी चलाएगा। अब वो उसके लिए एलिजिबल है कि नहीं है, उसके लिए लायक है कि नहीं है, पार्टी के साथ जुड़ करके उसने कितनी सेवा की, लोगों के बीच में उसकी क्या पहचान है, ये सारी चीज़ें Congress पार्टी के साथ भी पहले होती रही हैं। हालांकि कभी-कभार Congress में दूसरे लोग भी अध्यक्ष रहे एक लंबे दौर में, पर इसके बावजूद भी Congress पार्टी को अगर लार्जर दृष्टिकोण से देखा जाए, बड़े दृष्टिकोण से देखा जाए, तो बड़ा नुकसान हुआ इस चीज़ को लेकर के कि बार-बार जब ये पार्टी की कमान हस्तांतरित हुई, उसको लेकर के उसके चलते पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा। इन्हीं नुकसानों की देन है कि Rahul Gandhi को उत्तर प्रदेश, जहां पर इंदिरा गांधी चुनाव लड़ी, जहां पर जवाहरलाल नेहरू रहे, जहां पर राजीव गांधी रहे, उन जगहों को छोड़ करके और फिर दक्षिण का सहारा लेना पड़ गया, केरल जा करके चुनाव लड़ना पड़ गया। तो बाद में Congress पार्टी को ये भी समझ में आया कि पार्टी राजनीतिक दल जो है वो राजनीतिक दल की तरीके से चलाना होगा, बल्कि औद्योगिक घराने की तरीके से अगर हम चलाएंगे तो ये चीज़ें नहीं चल सकती हैं। इसके एवज में इसी के चलते ये राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हुआ। चुनाव जो है वो बड़े संकेत के तौर पर है। राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो Congress पार्टी का चुनाव है वो बड़ा संकेत इस चीज़ को लेकर के है कि पार्टी में बदलाव हो रहा है। जो आम जनता जिस तरीके की डिमांड रखती है, आम जनता की जो राजनीति को देखने का दृष्टिकोण, जो नज़रिया बदला है, उसका असर है Congress पार्टी में राष्ट्रीय अध्यक्ष पद का चुनाव होना। जब भी इस तरीके की चर्चाएं आती हैं तो बार-बार ये हवाला दिया जाता है कि नहीं, Congress पार्टी में कई सारे लोग अध्यक्ष रह चुके हैं जो गांधी परिवार के बाहर के हैं। ठीक है, वो चीज़ें हुई बीच में, पर फिर से जब वो जब पार्टी की कमान सौंपी गई तो उसका नुकसान Congress पार्टी ने उठाया है। अब यही सारे सिनेरियो जो हैं वो भाजपा सहित तमाम दूसरे दलों के साथ बने हुए हैं। ऐसे कई क्षेत्रीय दलों का उदाहरण हम पहले भी देखते रहे हैं जो एक नेता के द्वारा बनाई गई, उस नेता के निधन के बाद पार्टियां बिखर गई। उन पार्टियों में पारिवारिक, उस परिवार के ही लोग झगड़ा झगड़े हुए, उसको मालिकाना अधिकार, उसके हक के लिए, उसके नेतृत्व के लिए झगड़े हुए। झगड़े के चलते या तो पार्टियां आपस में बटी या फिर वो पार्टियां जनरली हाशिए पर चली गईं। कई राज्यों में तमाम पार्टियों के ऐसे उदाहरण मिल जाते हैं, चाहे वो जयललिता की बात हो जाए या तमाम दूसरे नेता के ऐसे बहुत सारे उदाहरण भरे पड़े हैं राजनीति में। क्योंकि ये पार्टी ऐसी रही जो एक नेता के चेहरे पर बनी, एक नेता की आइडियोलॉजी पर ये चल करके आगे बढ़ी और फिर बाद में या तो उनके अगली पीढ़ी को उसका नेतृत्व सौंप दिया गया और या फिर उस अगली पीढ़ी में ही नेतृत्व को लेकर के विवाद हुए, जिसके चलते वो पार्टियां आपस में बटी।
बटने का नतीजा ये हुआ कि जो पार्टियाँ लंबे समय तक उन क्षेत्रों में सत्ता में रहीं, उन वो उन्हीं क्षेत्रों में बिल्कुल हाशिए पर खड़ी हैं। आज की तारीख में उन्हीं पार्टियों का कोई अस्तित्व वहाँ पर दिखाई नहीं देता, पार्टी का नामो निशान नहीं है, पार्टी के पास कोई ज़मीन नहीं बची है, कोई जनसमर्थन नहीं बचा है। तो हालात अब इन जगहों पर जाकर के खड़े होते हैं, क्योंकि लोग, जो जनता है उसका राजनीति को देखने का दृष्टिकोण बदल चुका है, राजनीतिक नज़रिया बदल चुका है। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी सहित जो तमाम दूसरे दल हैं उनके ऊपर एक नैतिक दबाव आएगा। नैतिक दबाव किस चीज़ का? वो होगा जो पार्टी के तमाम पदाधिकारी होते हैं, चाहे वो ब्लॉक स्तर से लेकर के और राष्ट्रीय स्तर तक की बात हो, जो किसी भी तरीके से एक कमरे में बैठ करके तय हो जाते हैं कि ये फलाए, ये नेता जो है वो अध्यक्ष होगा, ये नेता जो है वो महासचिव होगा, ये नेता जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष होगा, ये नेता जो है, मतलब इस तरीके की चीज़ें, उस पर अब एक दबाव बढ़ेगा, एक नैतिक दबाव आएगा, एक चूँकि ये जिम्मेदारी बनेगी कि किस तरीके से लोकतंत्र में जो चुनाव ज़रूरी है उसी तरीके से पार्टी के अंतरिम लोकतंत्र का जो अंदर का लोकतंत्र है पार्टी के, वो भी ज़रूरी है और वो लोकतंत्र की ज़रूरत जो है वो चुनाव के मद्देनज़र ही पूरी हो सकती है। तो ये जो दबाव है, जो ये चीज़ें हैं, इससे पार्टियों पर नैतिक दबाव बढ़ना तय है। उधर दूसरी ओर Bharat Jodo Yatra को जो व्यापक जन समर्थन मिल रहा है, इससे भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। तमाम सारी कई ऐलान भारतीय जनता पार्टी को ऐसे करने पड़ रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती थी। अभी ताज़ा उदाहरण अगर लिया जाए तो गुजरात जैसे राज्य में जहां इसी साल विधानसभा के चुनाव होने हैं, पार्टी को सिविल यूनिफॉर्म की बात करनी पड़ रही है। वहीं सिविल यूनिफॉर्म को लेकर के Congress पार्टी बार बार भाजपा पे आरोप लगा रही है कि भाई ये तो स्टेट गवर्नमेंट का, राज्य सरकार का सब्जेक्ट ही नहीं है, इसका लागू करने का अधिकार तो केंद्र सरकार का है, फिर इसमें राज्य सरकार क्यों अनाउंसमेंट कर रही है। वहीं जो गुजरात में स्थिति डमाडोल होती हुई दिखाई दे रही है, इस गुजरात में जो मुश्किल दिखाई दे रही है आम आदमी पार्टी के चलते भाजपा को, उसको लेकर के कई सारे ऐलान करने पड़ रहे हैं। तो ये एक तरफ से जहां Bharat Jodo Yatra को जो व्यापक जन समर्थन मिल रहा है, जो Congress की सियासी ज़मीन के लिए महत्वपूर्ण दिखाई दे रहा है, उसको लेकर के भाजपा की मुश्किल बढ़ी हुई है। वहीं दूसरी तरफ अब Congress पार्टी के द्वारा कराए गए इस राष्ट्रीय अध्यक्ष पद को लेकर के जो चुनाव हुआ है वो भी भाजपा के ऊपर एक दबाव का काम कर रहा है। इस दबाव का कितना असर भाजपा पे होगा, कितना असर दूसरे क्षेत्रीय दलों पर होगा, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। क्या इसको इससे जो ये दल हैं वो सबक लेंगे? अंतरिम जो आंतरिक लोकतंत्र के नाम पर जो सब कुछ ठीक होने की बात कही जाती है, क्या उन आंतरिक लोकतंत्र के लिए नियमों में बदलाव किए जाएंगे? ऐसा कई उदाहरण देखने को मिलता है कि जब पार्टी में किसी व्यक्ति विशेष को लंबे समय तक अध्यक्ष बनाए रखने के लिए पार्टी के संविधान में संशोधन कर दिया जाता है, तो क्या अब पार्टी का जो आंतरिक लोकतंत्र है उसको सही रखने के लिए, लोकतंत्र के हिसाब से चुनाव कराने के लिए क्या उन संविधान को बदला जाएगा, ये एक बड़ा सवाल है। और सवाल से भी ज़्यादा ये दबाव है उन दलों पर जो दल आंतरिक लोकतंत्र के नाम पर किसी भी नेता को अध्यक्ष चुन लेते हैं, अपने हिसाब से उनको जिम्मेदारी दी जाती है, जो राजनीतिक दल कम औद्योगिक घराने की तरीके से ज़्यादा चलाए जा रहे हैं। बहरहाल ये जो दबाव है, जो नैतिक दबाव की बात हो रही है, जो आईने की बात हो रही है, कितना असरकारी होगा ये तो आने वाले समय में पता चलेगा, पर तो चूंकि सवाल है तो सवाल तो उठते ही रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।